बायो कॉन की चेर अपरसन और M.D. के रण मजूमदार शौ ने सूमवार को कहा कि आटो सेक्टर में लोगों की नौकरियां बचाने के लिए कदम उठाए जाने चाहिए। देश के मैन्यू फेक्चरिंग सेक्टर में 50% रोजगार आटो इंडिस्ट्री देती है। कवनाजे उमर सेंटीमेंट में सुदार की जरूरत शौ ने कहा कि यातरी वाहनों की बिक्री में 1997-98 के बाद सबसे ज्यादा गिरावट आई है। जी ए सटी की 28% दर का असर जाचने के लिए हर स्लाब में टैक्स कलेक्शन का अंकलन करना अच्छा रहेगा। नजरिया बदल कर कवनाजे उमर सेंटीमेंट में सुदार की जरूरत है। आटो इंडिस्ट्री में जारीमंदी की वजह से आटो मवाइल और कमपनेंट मैंईू फेक्चरर जी ए सटी की दर 28% से घटा कर 18% करने की मांग कर रहे हैं। स्लो डाउन की वजह से आटो मवाइल मैंईू फेक्चरिंग में 15,000 अस्थाई करमचारियों की नौकरी जा चुकी है। डीलर्शिप में 2.8 लाख लोग जब गवाच चुके हैं। स्थिती में सुधार नहीं होने पर कंपनेंट मैं यू फेक्चरर्स ने 10,09 नौकरियों पर खत्राब बताया है।